नमस्ते दोस्तों, आज मैं समर स्पेशल रेशिपी लेकर आई हूं तो हम पींटर को कहेंगे बाय और समर को कहेंगे हाय अभी फेब का महीना है वसत पंच में है तो मार्केट में बहुत सारे फ्रेस फूल अवैलेबल है तो मैं समर सीजन की शुरुवात इन फ्रेस फूलों से ही करना चाहूंगी और घर में ही मैं बनाने वाली हूँ रोज सीरप है, रोज जहम है, रोज वोटर है इन सब को हम घर में इजीली बना सकते हैं मैं हूँ पारूल और पारूस प्लेट में आप सभी का स्वागत है सिम्पल और इजी रेसिपी के लिए मेरी चैनल को सब्सक्रेब जरूर करें तो चलिए गर्मियों में बहुत ही ठंड़क देने वाले ये घर में हम इजीली बना सकते हैं मैंने करीब 35-40 गुलाब ली है जिसके मैं पंकोड़ी इस तरह से निकाल ली है तो इस तरह से हमें पंखोडियों को निकाल लेना है और जो बीच वाला डंठले उसको निकाल लेना है यहाँ पर मैंने इस तरह से पंखोडिया 35-40 फुलों की अलग कर ली है और यहाँ पर मैंने जो बीच में से साइड की पंखोडिया निकल कर रहे थे इसको मैंने यहाँ पर गार्णिश के लिए निकाल दिया है 3-4 तो अब इन पंखोडियों को सबसे पहले हमें अच्छी तरह से धोलेना है एक बड़े से बर्तन के अंदर इन पंखोडियों को डालेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से धोलेंगे इसे इसी तरह से बड़े बर्तन के अंदर ही अच्छी तरह से ज्यादा पानी के अंदर ही इसे धुए ताकि यह अच्छी तरह से क्लीन हो जाए और इसी तरह से पंखोडियों को दो से तीन बार पाने को बदलना है और अच्छे तरह से धोलेना है जब भी आप गुलाब में से कोई भी रेसिपी घर के लिए बनाए तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी ज्यादा रखे गुलाब के ताकि आपको एसेंस और कलर का यूस ना करना पड़े तो बाचार में जो बहुत ही महेंगे से मिलने वाले रोज सीरप है रोज वोटर है रोज चेम है उसको आज हम घर में इजिली बनाएंगे तो यहाँ पर पंखोडियों को मैंने अच्छी तरह से दू लिया है तो चलिए अब बनाना शुरू करें तो चलिए अब सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ रोज सीरप उसके लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम चीनी लिया है और थोड़े से निम्बू के फूल लंबे समय तक श्टोर करने के लिए निम्बू के फूल का ही यूज कीजिए चलिए तो अब बनाना शुरू करते हैं जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन लिया है गेस को ओन करेंगे और सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे तो चाशनी के लिए आपने जिस नाप से चीनी लिए उसी नाप से आप आधा पानी लिजिए तो यहाँ पर म जो गुलाब की पंखुडिया है इसको हम मिक्सी में क्रश कर लेंगे चीनी यहां पर मैंने 500 ग्राम ही ली है तो करीब करीब हमें 15 गुलाब यानि की आधे गुलाब का ही हम यूज करेंगे इसके अंदर तो यहां पर मैंने गुलाब की पंखडियों को मिक्सी में क्रश कर लि चीनी खुल जाए कि उसके अंदर हमें जो मिक्सी में क्रश कर लिए है घुलाब की पंखडियों को उसे अंदर डाल देना है यहाँ पर हम एसेंस और कलर का यूज नहीं करने वाले हैं तो जब भी आप पंखडियों को इस तरह से अंदर डाल दे तो इसे ढग कर दो से चार मि हो चुके हैं तो आप देख सकते हो यहां पर गुलाब की पंखडियों का जो कलर है वो भी अंदर अच्छी तरह से आ गया है और खुस्बू तो बहुत ही अच्छी आ रही है और हाँ जब भी आप रोज सिरप बनाए तो गेस की फ्लेम को स्लो ही रखे ज्यादा फास्ट ना रखे और अगर आपको लगता है कि यह रोज सिरप जो है वो लंबे समय तक रखना है तो आप इसमें निम्बू का फूल यूज कीजिए और आपको लगता है कि यह 15-20 दिन ही चलेगा तो आप फ्रेस लेमन जूस का भी यूज कर सकते हो पर मैं यहां पर स्टोर कर रही हू मैंने यहां पर निम्बू के फूल डाल है अब यह रोज सिरप जो है वो बनकर तयार है तो इसको हम नीचे ले लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे और अब मैं बनाने वाली हूँ रोज जैम रोज जेम बनाने के लिए यहां पर मैं पंखोडियों को और चीनी को दोनों को मिक्सी में साथ में क्रश करने वाली हूँ तो यहां पर मैंने आधी गुलाब की पंखोडिया लिए हैं और यहां पर करिब करिब 100-500 ग्रम जितने चीनी हैं हैं में लिए याने श्यक्तावं की कौप के नाप में या पर लिए रहने बनाने वाले हैं ते द दोनों को में अच्छी तरह से क्रश कर लेना हैं तो यहां पर मेंने चीनी और गुलाब की पंख़डियाidet को क्रश करके ले लिए हैं तो आप बनाना शुरू करें रोज जेम को भी बननाना भोत ही आसान है जीस नाप से आप चीनी लो उस ही नाप से आपको पानी लेना है और एक बड़े से बद्तन के अंदर उसे गरम करना है पानी जैसे गरम हो जाता है कि जो क्रश किया हुआ है चीनी और गुलाब की पंखड़िया के उसे अंदर डाल देना है गेस की फ्लेम को स्लो ही रखना है और इसे करीब करीब 12-15 मिनिट तक इसे कुक करना है आप देख सकते हो कि यह इसके कलर और फ्लेवर जो है वह बहुत ही अच्छी तरह से इ अगर आप इसे लंबे समय तक श्टोर करना चाहते हो तो आप निम्बो के फुल डाल दीजी और अब यह जो गुलाब का ताज जहम जो है वह बनकत तयार है इसके अंदर का जो पानी है वह भी चल चुका है और चीनी भी अच्छी तरह से घुल गई है रोज भी अच्छी तैयार है रोज सीरप अब ठंडा हो चुका है तो इसको हम निकाल लेंगे और अभी भी हमारे पास गुलाब की पंखोड़िया बच्ची है तो उसका हम रोज वाटर बनाएंगे तो सबसे पहले हम इस रोज सीरप को बोटल के अंदर भर लेंगे आपके पास ग्लास का बोटल हो तो अच्छा है अगर ना हो तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो या जो भी एर्टाइट हो उसके अंदर आप भर सकते हो और इसे तीन से चार मेने तक स्टोर कर सकते हो रोज सीरप और रोज जम के बाद अब मैं बनाने वाली हूँ रोज वोटर घर में भी रोज वोटर बनाना बहुत ही आसान है आप इसी तरह से थोड़े से गुलाब की पंखोडियों को ले लीजिए और कोई बड़ा सा ही बरतन ले लीजिए जिसके बीच में हम एक बरतन रखेंगे और आसपास में सारी गुलाब की पंखोडिया जो है वो इस तरह से डाल देंगे इस तरह से पंखोडियों को डालने के बाद हमें इसके अंदर पानी डालना है पर ध्यान रहे कि जो बीच में बरतने उसके अंदर पानी नहीं जाना चाहिए उसके लिए यहाँ पपर बैर सबसे पहले में उसके उपर एक इस तरह से डिस रह दूगी और अब एक ग्लास पानी जो है वो में इसके अंदर डाल दूगे पानी यहाँ पर एक ही ग्लास डालना है इससे ज़्यादा ना डाले और यहाँ पर जो बर्तन के उपर मैंने डीस रखी थी उसको अब निकाल लेना है और जो इसका कवार है ढकन है उसको हमें इस तरह से उल्टा रखना है और उसके उपर हमें आइस रख देना है आइस रखने के बाद हम गेस को चालू करेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही गेस को रखेंगे और इसे करीब करीब 20-30 मिनिट तक इसे इस तरह से उबालने के लिए रख देंगे जैसे जैसे ही ये गुलाब का पानी जो है वो उबलता जाएगा और जो बीच में हमने खाली बरतन रखा है उसके अंदर भाब बनकर वो पानी बनकर आएगा वो ही प्योर रोज वोटर है चलिए अब करीब करीब 30 मिनिट होने को आये है तो एक बार हम चेक कर लेते हैं तो देखा आपने की जो हमने रखा था पानी उबलने के लिए उसमें से जो भाब बनकर आया यही हमारा प्योर रोज वोटर है तो आपसे गर्मियों के दिनों में ठंड़क पाना के लिए घर में ही बनाई है आप रोज वोटर जिसे बनाना बहुत ही आसान है और यह प्योर रोज वोटर है जिससे आप गर्मियों के दिनों में भी ठंड़क पा सकते हो तो बहुत ही कम समय में और कम खर्चे में हम घर में ही फ्रेज फ्लेवर का रोज सीरप, रोज जेम और रोज वोटर बना सकते हैं और आप इस रोज सीरप को आप सिफ ड्रिंक में ही नहीं आप डेजर्ट में भी यूज़ कर सकते हो अब जहां पर भी चाहे है आःव इसका सॉरमाजित कर सकते हो यहां पर मैं बना रही हूं रोज्षरबद ऊपर सुरमाध। सब्सक्राप भी करे jó रहे लिए विट अबे लें लिए उसे ब्लेंड कर लीजए हैस कि इस रोरॉज रोरॉज सीरप में ना तो हमने कळूरेड किया है और नउना ही था कि मैं भी मुक्य फेलेवरफुल और बहुत ही बढ़िया जब भी आप इस तरह से सीरप जेम या जो भी बनाए तो इसके अंदर आप रोज पेटल की क्वांटिटी थोड़ी सी ज्यादा डाल दे ताकि हमें घर में ही यूज़ करना है तो आर्टिफिसेल कलर और रेसंस की जरुवत ना लगे और आप देख सकते हो कि यह रोज सीरप ह उसके अंदर आप कुछ भी डालो तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है जैसे के यहाँ पर मैंने पानी में डालके रोज शर्बत बनाया दूद में डालके मिल्चेक बनाया और अब यहाँ पर मैं बना रही हूँ लसी जिसके लिए यहाँ पर मैंने घर की ही बनी हुई मैं चमच मलाई ली है और साथ में मैंने एक कप दहीं लिया है त्यान रखे लसी बनाते समय की दहीं बिल्कुली खट्टा नहीं होना चाहिए रोज सीरप से सर्बत या मेचिक बनाओ तो हमें एक्स्ट्रा चिनी एड करने की जरुरत नहीं है पर अगर आप लसी बनाते हो तो उसके अंदर थोड़ी सी चिनी चरूर एड कर दे अब इसे ब्लेंड कर ले और अब यह बन गई है हमारी लसी तो देखा आपने की रोज सी सकते हों और सिफ इसके ड्रिंक्स ही नहीं आप इसके डेजर्ट और स्वीट भी बना सकते हैं और यह जो प्योर रोज वोटर जो बनाया है वो भी हमें घर्मियों के दिनों में बहुत ही ठंड़क देता है आप इसे चेहरे पर लगाए या फिर आप नहाने के पानी में डा कर सकते हों रोज शीरप और रोज वोटर के बाद अब मैं बना रहे हूं रोज जैम में से ब्रेड जैम तो यहां पर मैंने दो ब्रेड ली है जिसको मैंने इस तरह से वाटी से कट कर लिया है और राउंड से दे दिया है गर्मियों के दिनों में जब ज्यादा कुछ खाने का मनना करें तो ब्रेड जेम एक बहुत ही अच्छा ओप्शन है जिस तरह से यहां पर मैंने गुलाब की पंखडियों में चीनी मिला कर मिक्सी में क्रश्ट करके उसका जेम बनाया है आप उसी तरह से धूप में रखकर इसका गुलकन भी बना सकते हो जब भी आप ब्रेड ज जाम बना लिया है उसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं इस तरह से एक गुलाब की पंखडी लगा देंगे और थोड़ा सा ट्राइफ्रूट इसके उपर रख देंगे तो अब यह बन गया है हमारा ब्रेड जाम तो बहुत ही सिंपल और आसान तरिके से बीना एसेंस ब लिए शर्बत के अंदर हम खुदिने की पत्तिया डालेंगे रोज मिलके अंदर और लस्टी के अंदर ट्राइफूट डालेंगे और उपर से थोड़ी सी रोज पेटल्स डालकर इसको हम गार्निश करेंगे आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा यह मुझे कमेंट बॉक् मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब्ट चरूर कुछीएगा